जी आदर्निय उप्राश्वती जी आदर्निय स्पीकर महदर जी सिमान प्रालाजी और सभी आदर्निय जन प्रतिनी दिवाएं कुछ दिन और कुछ आफसार ऐसे होते हैं जो अतीद के साथ हमारे समंधों को मजबुती देते हैं हमें बहतर भविश्ट में और उस दिख्षा में काम करने के लिए प्रेरित करते हैं आज ये 26 नवंबर का दिवस आएकिहासिक दिवस है सत्तर साल पहले हमने विजिवत रुप से एक नए रंग रुप के साथ सब्रिधान को अंगिकार किया था लेकिन साथ साथ आच चविश्ट नवंबर दर्द भी पहुँचाता है जब भारत की महान उच्च परंपराएं हजारों साल की संस्कृतिक विरासत वसुध है कुटुम कम के विचार को लेकर के जीने वाली इस महान परंपरा उसे आज ही के 26 नवंबर के दीन मुंबई में आतंकवादी मनसुबों ने चलनी करने का प्रयास किया था मैं आज उन सभी हुतात्माओं को नमन करता हूँ साथ दसक पहले इसी सेंटरल हॉल में कितनी ही पवित्र आवाजों की गुंज थी समिधान के एक-एक अनुक्षेद पर बारीकी से गहन चर्चा हुई तरक आये तथ्य आये विचार आये आस्था की चर्चा हुई विश्वात की चर्चा हुई सपनों की चर्चा हुई संकल्पों की चर्चा हुई एक प्रकार से ये सदन ये जगा ज्यान का महा कुम्ब था और जहाँ पर भारत के हर कौने के सपनों को शब्दों में मढ़ने का एक भरपूर प्रयास हुआ था डॉक्टर रादेंदर प्रिशाथ, डॉक्टर भीम राव बाबसाब अंडेकर, सरदार वल्लभाई पतेल, पंडित नहरू, आचारे क्रपलानी जी, मौलाना आजहाथ, पुर्शतमदास चंडन, सुचिता क्रपलानी जी, हंसा मैता, एल्डी कृष्ण स्वामी अईयर, एन गौपाला स्वामी आएंगर, जॉन मताई, अन गिनत ऐसे महापुरूष, जिन्होंने प्रतेक्ष और अप्रतेक्ष योगदान दे करके, हमें इस महान विरासत हमारे हाथों में सुप्रत की है, आज के इस अवसर पर, मैं उन सभी महान विपूतियों को समरन करता हूँ, और उनका आदर पुर्वक नमन करता हूँ, आज अपनी बात की शुरुवात मैं आप सभी को, बाबा साब आम्बेड करने 25 नमबर 1949, समिधान अंग्लिकार करने के एक दिन पुर्वा, अपने आखरी भाषन में जो बाते कही थी, उसका जुरूर ना करना चाहूँगा, बाबा साब ने देश को याद दिलाये था, कि भारत पहली बाद 1947 में आजाद हुआ है, या फिर 26 जनवरी 1950 को गंतंत्र बना ऐसान नहीं है, भारत पहले भी आजाद था, और हमारे हाँ अनेक रिपब्लिक भी थे, अरोना ने आगे व्यथा बैक से की थे, लेकिन अपनी ही गल्पियों से, हमने अतीत में आजादी भी खोई है, और रिपब्लिक करेक्टर भी गवाया है, ऐसे में बाबा सामने देश को चेताते हुए पूछा था, कि हमें आजादी भी मिल गए, गंतंत्र भी हो गए, लेकिन क्या हम इसको बनाए रख सकते हैं, क्या अतीत से हम सबक ले सकते हैं, आज अगर बाबा साब होते, तो उनसे अधिक प्रसनता शाहिद कीजिक को होती, क्योंकि भारत ने इतने वर्षों में न केवल उनके सवानों का उत्तर दिया है, बल्कि अपने आजादी को, लोगतंत्र को और सम्रुद और ससक्त किया है, और इसलिए आज की इस अफसर पर मैं आप सभी को, बीते साथ दसक में समिधान की भावना को, अक्षुन रखने वाली विधाई का, कायर पाली का, और न्याई पाली का के सभी साथियों को, गवरोपुरुद स्मर्ण करता हूं, नमन करता हूं। मैं विशेश को और पर एक सो तीस करोड भारत वहसियों के सामने नत्मस्तक हूं, जिनोंने भारत के लोगतंतर के प्रती आस्था को कभी कम नहीं होने दिया, हमारे समिधान को हमेशा एक पवित्र ग्रंध माना, गाइडिंग लाइक माना। समिधान के सत्तर वर्ष हमारे लिए हर्ष, उत्कर्ष और निस्कर्ष का मीना जुला भाव लेकर के आये हैं। हर्ष ये हैं कि समिधान की भावना अटल और अडिग रही हैं। अगर कभी कुछ इस तरह के प्रयास हुए भी हैं, तो देश वांचियों ने मिल करके उनको असभल किया हैं। समिधान पर आच नहीं आने दी है। उत्कर्ष इस बात को हम जुरूर रजिश्चा करते हैं कि हमारे समिधान की मजबूति के कारण ही एक भारत, स्रेश्च भारत की तरफ हम आगे बढ़ पाए हैं। हमने तमाम सुधार मिल जुल करके समिधान के दाइरे में रह करके किये हैं। और निश्कर्ष ये हैं कि ये विशान और विविद भरा भारत प्रगति के लिए, सुनहरे बविश्च के लिए, नए भारत के लिए भी हमारे सामने सिर्फ और सिर्फ समिधान, समिधान के मर्यादाए, समिधान की भावना, यही एक मात्र रास्ता है, एशह पंथा है। हमारा समिधान हमारे लिए सबसे बड़ा और पवित्र ग्रंथ है। एक ऐसा ग्रंट जिसमें हमारे जीवन की हमारे समाच की हमारी परंपराव हमारे माननेताव हमारे वहवार हमारे आशार उन सब के साथ का समावेश हैं साथ साथ अनेज चुनोतियों का समाधान भी है हमारा समिधान इतना व्यापक इसलिए है क्योंकि इसमें हमें बाहरी प्रकाश के लिए अपनी खिड़कियां खोल रखी है और उसके साथ साथ भीतर का जो प्रकाश है उसको भी और अधिक प्रज्वलित करने का अवसर भी दिया है आज इस अवसर पर जब हम कहेंगे तो मैं एक बात 2014 में लाल कीजे के प्राचीर से जो मैंने कही थी उसको दोहराओं का समिधान को अगर दो सरल सब्दों में कहना है सरल भाषा में कहना है तो कहूंगा dignity for Indian and unity for India इनी दो मंत्रों को हमारे समिधान ने साकार किया है नागरिक की dignity को सर्वोच्च रखा है और संपूर्ण भारत की एक तावरा खंड़ता को अक्षुन रखा है हमारा समिधान वैश्विक लोगसंत्र की सर्वोच्रस्ट उपलब्दी है यह न केवल अधिकारों के प्रती सजग है बलकि हमारे कर्टव्यों के प्रती जागरुगी बनाता है एक द्रस्टी से हमारा समिधान दुनिया में सबसे अधिक पंथ निर्प्रेश है हमें क्या करना है कितने बड़े सपने देखने हैं और कहां तक पहुचना है इसके लिए किसी भी प्रकार की बंदिस नहीं है समिधान में ही अधिकार की बात है और समिधान में ही कर्टव्यों के पानन की अपिछा है क्या हम एक ब्रस्टी के तौर पर एक परिवार के तौर पर एक समाज के तौर पर अपने कर्टव्यों को लेकर उतने ही गंबी है जितना चीज हमारा समिधान हमारा देश हमारे देश्वासियों के सपने हमसे अपेक्षा करते हैं जैसा कि राजेंदर बाबुजी ने कहा था कि जो कॉंस्टिटूशन में लीखा नहीं है उसको हमें कन्वेंशन से स्थापित करना होगा और यही भारत की विशेशता भी है बीते दसकों में हमने अपने अधिकारों पर बल दिया और वो आवशक भी था ठीक भी था क्योंकि समाज में ऐसी व्यवस्थाएं बन गई थी जिनके चलते एक बड़े वर्क को अधिकारों से वन्चित रखा गया था बिना अधिकारों से परिचे कराए इस बड़े वर्क को समानता समता और न्याय का एसाद दिया दिला पाना संभव नहीं था लेकिन आज समय की माँग है कि जब हमें अधिकारों के साथ ही एक नागरी से तौर पर अपने कर्तव्यों अपने दाइत्व पर मंधन करना ही होगा क्योंकि दाइत्वकों निभाए बिना हम अपने अधिकारों को सुरक्षित नहीं रख सकते अधिकारों और कर्तव्यों के बीच का एक अतूत रिष्टा है और इस रिष्टे को महत्मा गांधी जी ने बहुत विशेश उसे बखुभी समझाया था आज जब देश पुझ बापु के एक सो पचासवी जैन्ती का पर्व मना रहा है तो उनकी बातें बहुत प्रासंगी हो जाती है वो कहते थे राइट इस डूटी बैल परफॉर्म उन्होंने एक जगल लिखा भी था कि मैंने अपनी अनपड लेकिन समझदार मां से शिखा है कि सभी अधिकार आपके द्वारा सच्ची निस्था से निभाए गए अपने कर्तव्यों से ही आते हैं पिछली सतार्जी की शुरुवाती दसकों में जब पूरी दुनिया अधिकार के बारे में बात कर रही थी तब गांधी जी ने एक कदम आगे बढ़ते हुए कहा था आईए हम लोग नागरिकों के कर्तव्य यानि डूटीज अवा सिटिजन के बारे में बात करते हैं 1947 में युनिवस्टो के महा निर्देशत डॉक्टरल जूलियन हस्कले ने विश्व के साथ बड़े महनुभावों को बड़ी भाजी हस्तियों को एक पत्र लिखा था और उनसे मार्दर्शन मांगा था और उन्होंने पत्र में पूछा था कि वर्ल्ड चार्टर ऑफ हुमन राइट्स ये बनाना है तो इसका आधार क्या हो और इस बारे में उन्होंने दुनिया के महानुभावों से अपनी राय मांगी था महत्मा गांधी कैसी भी भागे थी लेकिन दुनिया के हर किसी ने जो अपनी प्राय दिया महत्मा गांधी का कुछ अलग था महत्मा जी ने कहा था और उन्होंने जवाब दिया था कि हम अपने जीवन के अधिकार सभी अर्जित कर सकते हैं जम नागरी के तोर पर